Ayodhya की मिल्कीपुर विधानसभा सीट पर चुनाव प्रचार तेज हो चला है, क्योंकि ये सीट उपचुनाव की सबसे हॉट सीट है। लिहाजा सपा और BJP दोनों ही मजबूत पार्टियां हर हाल में इस सीट को जीतना चाहती हैं। इसीलिए सपा और BJP के धुरंधर नेताओं ने मिल्कीपुर को हथियाने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा दी है। शुक्रवार 4 अक्टूबर को यूपी के डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya अयोध्या दौरे पर पहुंचे। यहां उन्होंने मिल्कीपुर में एक जनसभा को संबोधित किया। अपनी पार्टी के पक्ष में जनता के बीच माहौल बनाने की पूरी कोशिश की। उनको सरकार के किए कामों के बारे में बारीकी से बताया। इस बीच समाजवादी पार्टी के नेता आईपी सिंह ने एक वीडियो शेयर किया, इस दावे के साथ कि ये video deputy CM Keshav Prasad Maurya की जनसभा का है। अखिलेश के नेता आईपी सिंह ने अपने आधिकारिक एक्स अकाउंट पर केपी मौर्य के जनसभा का वीडियो शेयर करते हुए तंज भरे अंदाज में लिखा, तामझाम खर्चा इतना, आदमी 50 नहीं आए। आज केशव प्रसाद मौर्य मिल्कीपुर अयोध्या में सभा करने पहुंचे, 25 से 50 लोगों को नहीं जुटा पाए। चले हैं समाजवादी पार्टी से दो दो हाथ करने, BJP हराओ प्रदेश बचाओ। हालांकि इस वीडियो में मंच से कोई नेता तो बोल रहा है, लेकिन केशव प्रसाद मौर्य कहीं नजर नहीं आ रहे हैं। हालांकि दावा किया जा रहा है कि माइक पर डिप्टी सीएम की ही आवाज है। तस्वीरों में कुर्सियां भी खाली दिखाई दे रही हैं। कुछ ही लोग नेताजी को सुनते हुए नजर आ रहे हैं। 2-3 पुलिस के जवान भी तैनात हैं। वहीं जैसे ही ये वीडियो आईपी सिंह ने सोशल मीडिया पर शेयर किया, लोगों के कमेंट आना भी शुरू हो गए। एक शख्स ने लिखा, लगता है भाजपा में पैसों की कमी आ गई है, तो दूसरे ने लिखा, जब कोई सुनने नहीं आया तो हार मान लेना चाहिए। वहीं एक ने मजे लेते हुए कहा, इससे ज्यादा तो भीड़ चटोरी गली में होती है। फिलहाल आप इन तस्वीरों को देखने के बाद क्या कहेंगे, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।